हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से एक नई video में। दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Aadhar Card के बारे में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जो हमारा Aadhar Card होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट दस्तावेज होता है। Aadhar Card के माध्यम से चाहे हमें बैंक अकाउंट ओपन करवाना हो या फिर किसी भी कॉलेज या फिर स्कूल में एडमिशन लेना हो, पर्सनल लोन लेना हो, इसके अलावा बहुत से ऐसे काम होते हैं जिनमें हमें Aadhar Card की आवश्यकता पड़ती रहती है। लेकिन क्या आपको पता है कि जो आपका Aadhar Card है ये कहां-कहां इस्तेमाल हो रहा है? Aadhar Card के माध्यम से काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड्स वगैरह भी हो रहे हैं और बहुत से लोगों को पता नहीं रहता है कि उनका Aadhar Card कहां इस्तेमाल हो रहा है। तो इसी को देखते हुए आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका जो Aadhar Card है उसमें कौन-कौन सी सर्विसेज एक्टिवेट हैं और आपके Aadhar Card को कोई दूसरा तो इस्तेमाल नहीं कर रहा है और आपके Aadhar Card में कोई गलत सर्विस तो एक्टिवेट नहीं है। ये सारा कुछ प्रोसेस आप लोग घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आपके Aadhar Card से कोई भी गलत सर्विस इस्तेमाल हो रही है या फिर कोई दूसरा व्यक्ति इस्तेमाल कर रहा है तो आप उसे ऑनलाइन ही डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। तो सभी कुछ इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप लोग इस video को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली और भी ऐसी ही वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है UIDAI। इतना टाइप करने के बाद सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो फर्स्ट नंबर पर ही आपको एक वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। आपको इसी वाली वेबसाइट पर एक बार क्लिक करना है। ये वेबसाइट Aadhar Card की ऑफिशियल वेबसाइट है और Aadhar Card के जितने भी काम होते हैं आप इसी वेबसाइट के माध्यम से कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है आधार सर्विसेज, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ और नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। इसी में आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है authentication history, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने Aadhar Card number को फिल करना है। अगर आपके पास Aadhar Card नहीं है तो आप वर्चुअल आईडी भी टाइप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर आधार नंबर सेलेक्ट किया है तो आपको यहाँ पर आपका जो भी Aadhar Card number है उस नंबर को फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है। इस कैप्चा को आपको सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है। और यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर इसमें स्मॉल लेटर हैं तो आपको स्मॉल लेटर ही फिल करने हैं, अगर इसमें कैपिटल लेटर हैं तो आपको कैपिटल लेटर ही यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद ही ये सबमिट हो पाएगा। कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके Aadhar Card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे के साइड में आ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑथेंटिकेशन टाइप, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप किस टाइप की इंफॉर्मेशन देखना चाहते हैं, जैसे कि डेमोग्राफिक, बायोमेट्रिक या फिर ओटीपी।
तो आपको यहाँ पर आल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर डेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लास्ट के 50 ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। अब ये 50 ट्रांजैक्शन कौन सी डेट के आपको देखना है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले आपको स्टार्ट डेट फिल करना है, इसके बाद एंड डेट आपको फिल कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने पूरा कैलेंडर आ जाएगा। इसी कैलेंडर में से आपको सिलेक्ट कर लेना है। डेट फिल करने के बाद नीचे के साइड में आपको आना है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स, तो आपको यहाँ पर जितने भी रिकॉर्ड्स आप देखना चाहते हैं वो टाइप कर देना है। जैसे कि मुझे 50 रिकॉर्ड देखना है तो मैंने यहाँ पर 50 टाइप कर दिया है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर जो भी ओटीपी सेंड किया गया था उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद आप जैसे ही कुछ नीचे के साइड में आएंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सभी इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो रिसेंटली जितनी भी बार आपका आधार कार्ड इस्तेमाल हुआ होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। तो अभी मैंने यहाँ पर अपने आधार कार्ड पर ओटीपी मंगवाया था तो वो ओटीपी की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर आप डेट देख सकते हो और यहाँ पर टाइम लिख के आ चुका है। इसके बाद यहाँ पर सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। इसी तरह से यहाँ पर जितने भी आपके आधार कार्ड से ट्रांजैक्शंस हुए हैं, जैसे कि आपने कभी भी अंगूठा लगा करके यानी कि बायोमेट्रिक के माध्यम से आधार कार्ड को यूज किया है तो वो यहाँ पर कुछ इस तरह से लिख के आ जाएगा। यहाँ पर सर्विस का नाम लिख के आ जाएगा। मैंने यहाँ पर सीएससी में लॉगिन किया था तो सीएससी ई गवर्नेंस इंडिया लिख के आ गया है। इसी तरह से यहाँ पर आपने जिस भी सर्विस के लिए अपने आधार कार्ड की बायोमेट्रिक को या फिर अपने आधार कार्ड की ओटीपी को इस्तेमाल किया है वो सभी सर्विस का नाम आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर आपको डेट दिखाई पड़ जाएगी, कौन सी तारीख को आपने अपने आधार कार्ड को इस्तेमाल किया है और यहाँ पर आप देख सकते हो टाइम भी लिख के आ जाएगा कि इतने बजकर कितने मिनट पर आपने अपने आधार कार्ड को इस्तेमाल किया है। अब अगर आप जो भी ये डिटेल देख रहे हैं इनमें से आपको लगता है कि यहाँ पर मैंने अपने आधार कार्ड को इस्तेमाल नहीं किया है तो आप यहीं से इसे कैंसिल भी करवा सकते हैं। अगर आपको अपने आधार कार्ड की कोई भी गलत हिस्ट्री दिखाई देती है या फिर आप लोग अपने आधार कार्ड की किसी भी गलत सर्विस को बंद करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको UIDAI की होम पेज पर आ जाना है। यहाँ पर आपको दोबारा से टाइप करना है U I D A I dot G O V dot in, तो आप दोबारा से इसी वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आपको एक नंबर दिखाई दे रहा है, टोल फ्री नंबर 1947, तो आपको इस नंबर पर कांटेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो भी कस्टमर केयर से बात होगी वहाँ पर आपको अपनी सभी इन्फॉर्मेशन को बताना है कि आपका आधार कार्ड गलत सर्विसेज में इस्तेमाल हो रहा है या आपके आधार कार्ड की जो भी हिस्ट्री है वो गलत शो हो रही है, तो यहाँ पर आपकी कंप्लेंट दर्ज कर ली जाएगी। सो इस तरह से आप लोग अपने आधार कार्ड की सभी कुछ हिस्ट्री को पता कर सकते हैं कि आपका आधार कार्ड कहाँ कहाँ और कब किस सर्विस में इस्तेमाल हुआ है। उम्मीद करता हूं आपको अब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ चुकी होगी। बट इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल है या फिर डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।